कहते हैं अकल और हेकड़ी एक साथ नहीं रह सकती है। जो आदमी समझदार होगा वो हेकड़ी कभी नहीं दिखाएगा। पर China के साथ खास तौर पर जिनपिंग की वजह से कुछ ऐसा है ना कि इसे लगता है पूरी दुनिया इसके कदमों पर है। भारत ने चीन की चौदह कंपनियों को भारत में एंट्री लेने के लिए हाँ कर दिया। एक बार को मन में गुस्सा आएगा कि हमने उन्हें एंट्री क्यों लेने दिया, हमने हाँ क्यों बोला। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी रणनीति है। भारत ने शर्तें रखी हैं और उस शर्तों को चाइनीज कंपनी ने माना है, लेकिन ये जो शर्त उसने माना है ना, उसने China की कब्र खुद से खोद दी है। जानेंगे भारत ने आखिरकार क्यों इन चौदह कंपनियों को और किन शर्तों पर एंट्री दी है। तो वहीं दूसरी तरफ बौखलाए China ने भारत के ऊपर बैन लगा दिया। और ये देखिए, China ने बैन लगाया तो भारत की मदद करने के लिए मोरक्को सामने आया है। China की प्लानिंग थी भारत को भूखों मारने की, लेकिन स्थिति यहाँ पर एकदम से पलट गई। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चौदह कंपनियां जो चाइनीज कंपनियां थी वो भारत में आना चाहती थी। पहले तो इन्होंने ये कहा कि हम China से ही माल सप्लाई करेंगे। भारत ने कहा बिल्कुल नहीं, अब ये सारे धंधे नहीं होंगे, अगर तुम्हें सप्लाई करना है माल तो तुम्हें आना होगा भारत और भारत के शर्तों के अनुसार काम करना होगा। चाइनीज कंपनी ने कहा ठीक है, हम भारत आ जाते हैं। और ये पहली बार इतिहास में है जब China की कंपनी ने भारतीय शर्तों को माना है, वरना China का इतिहास उठाकर देख लीजिए, दुनिया भर में जितनी बीआरआई परियोजना है सब में चाइनीज कंपनियां जाती हैं और चाइनीज कंपनियां ही दूसरे देश के अंदर अपना काम पूरा करती हैं, अपनी शर्तों के अनुसार करती हैं। लेकिन भारत ने कहा कि नहीं, हमारे शर्त होंगे और ये जो शर्त है ना, इसी शर्त पर मेन खेल था। हुआ क्या है, एप्पल ने धीरे-धीरे अपना सारा कारोबार China से समेट कर भारत की तरफ करना शुरू कर दिया है। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं है। एप्पल के पहले से ही रह चुके हैं, जड़ें मजबूत हैं China के अंदर। तो China के अंदर बहुत सारी कंपनियां फॉर्म हुई थी, जिन कंपनियों ने एप्पल को पार्ट्स सप्लाई करना शुरू किया था, जैसे एयरपोर्ट्स, जैसे आईफोन के असेंबलर, लक्सेयर प्रिसीजन इंडस्ट्री, ऐसे ही लेंस बनाने वाली कंपनी सनी ऑप्टिकल टेक्नोलॉजी, ऐसी ही बहुत सारी कंपनियां हैं। करीब चौदह कंपनियां हैं जो कंपनियां अमेरिका के इस ब्रांड एप्पल के साथ मिलकर ये उनको देते थे कंपोनेंट्स और बाकी सारे काम एप्पल करता था। अब एप्पल शिफ्ट हो रहा है भारत में, तो भारत में अचानक से तो ये कंपनियां पैदा नहीं हो जाएंगी कि हम भी एयरपोर्ट्स के पार्ट दे देंगे आपको, आईफोन असेंबलर के लिए आप परेशान मत होइए, हमारे यहाँ से ही मिल जाएंगे। तो इन एप्पल ने सुझाव दिया और इन कंपनियों को भी लगा अब एप्पल तो यहाँ से गया, हमारा फायदा तो चला गया, तो हमारे पास उपाय क्या है। भारत से बातचीत की कि भारत हम अपने यहाँ से बेचेंगे आपको, आप ले लेना और अपने यहाँ जो एप्पल की यूनिट लगा रहे हो, यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर लेना। भारत ने कहा ये सब तो नहीं चलेगा, अब हम आत्मनिर्भर प्लान के तहत आ रहे हैं, हम तुम्हारे यहाँ से पार्ट नहीं लेंगे। तो फिर दूसरा उपाय ये है कि कंपनियां आ जाएं भारत, भारत में करें अपना काम, हमारे मैन पावर को इस्तेमाल करें, हमारे लोग रहेंगे, लोगों को काम भी मिलेगा आत्मनिर्भर प्लान के तहत, आपकी कंपनी भी रहेगी। पर यहाँ पर एक शर्त भारत ने डाल दी और भारत ने कहा ठीक है सब कुछ चलेगा, हम क्लियरेंस भी दे देंगे आपको, आप यहाँ काम करो, एप्पल का भी काम अच्छे से चलेगा, आपको भी मुनाफा होगा, लेकिन हमारी एक शर्त है और वो शर्त ये है कि आपको local Indian joint venture partners ढूंढने होंगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, ये जो चौदह कंपनियां हैं वो भारत आएंगी और भारत की कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करके ही ये प्रोडक्ट बनाएंगी। अब इससे क्या होगा? पहली बात तो ये टाटा इस क्षेत्र में आ चुका है और एप्पल के बहुत सारे प्रोडक्ट बना रहा है। टाटा ग्रुप ने कई जॉइंट वेंचर भी शुरू कर दिए हैं, पर इससे ये होगा कि भारत को पूरी जानकारी हो जाएगी, भारतीय लोकल कंपनियों को पूरा जानकारी हो जाएगा कि किस तरीके से ये छोटे-छोटे पार्ट्स बनाए जाते हैं और इस पूरे प्रोडक्शन का हिस्सा रहेगा भारतीय कंपनी। अब होगा क्या, अगर कल को China ने कुछ धोखा शोखा दिया तो फिर China को साइड करके ये जो लोकल पार्टनर्स थे ये एप्पल को सीधे-सीधे प्रोवाइड करना शुरू कर देंगे, देना शुरू कर देंगे कंपोनेंट्स को। यानी कि भारत के दोनों हाथ में लड्डू है। जितना ज्यादा China की कंपनियां खुश नहीं होंगी उतना ज्यादा भारत खुश होगा इस क्लियरेंस को देने के बाद। एक तरीके से China का ही इस्तेमाल करके ताबूत पर भारत ने कील ठोक दी है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है ना, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसा नहीं है कि China भारत के खिलाफ एक्टिव नहीं है। China ने देखा हम सीमा पर लड़ने गए तो भारत के साथ दिक्कत हो गई, भारत ने हमारे चालीस को लुढ़का दिया और न जाने कितने को घायल कर दिया। तो सीधी लड़ाई में भारत के साथ लड़ना ठीक नहीं होगा। भारत के साथ चलो वैसे ही लड़ते हैं जैसे कि भारत हमारे साथ लड़ रहा था और भारत ने हमें कमजोर कर दिया। भारत ने कई तरह के बैन लगा दिए थे, जिसमें चाइनीज कंपनियों के ऊपर बैन है, एप्लीकेशन के ऊपर बैन है। तो ये सारी चीजें देखते हुए China को लगा ये मौका बहुत सही है। दो हज़ार तेईस का समय है, कहा जा रहा है यहाँ पर आने वाली है मंदी। दुनिया भर में अगर मंदी आएगी तो भारत में भी मंदी आएगी। तो फिर ऐसा करते हैं, भारत की जो मेन मजबूती का कारण है ना, उसे ही तोड़ने की कोशिश करते हैं। कभी आपने सोचा है कि महामारी काल में दुनिया भर में बहुत सारी समस्याएं आई, हद तक तो बिल्कुल नहीं पहुंची, समस्या तो हर जगह आई, लेकिन खाने तक नहीं पहुंची। क्यों? क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश है, यहाँ पर खेती होती है और खेती के लिए क्या चाहिए? फर्टिलाइजर चाहिए। China से हम बहुत सारा फर्टिलाइजर मंगाते थे। न सिर्फ China बल्कि हाल के दिनों में रूस के साथ भी हमने फर्टिलाइजर मंगाना शुरू किया था, पर रूस ने अचानक से फर्टिलाइजर के ऊपर टैक्स बढ़ा दिया। फर्टिलाइजर के ऊपर जैसे ही टैक्स बढ़ाया, रूस ने हालांकि फर्टिलाइजर के ऊपर टैक्स इसलिए भी बढ़ाया क्योंकि अमेरिका बड़ी मात्रा में फर्टिलाइजर खरीद रहा था, उसे लग रहा था कि हमें पैसे मिलने चाहिए और पैसे मिलने का स्रोत है ये फर्टिलाइजर पर टैक्स बढ़ाना। लेकिन इस चक्कर में भारत भी पिस गया। अब यहाँ पर मौके का फायदा उठाते हुए China ने अपनी कंपनियों पर लगा दिया बैन कि आप भारत को नहीं दोगे फर्टिलाइजर, और न सिर्फ फर्टिलाइजर बल्कि फर्टिलाइजर में इस्तेमाल होने वाला जो की कंपोनेंट्स होता है अमोनियम फॉस्फेट, उसको भी नहीं बेचोगे। यहाँ पर समस्या आ गई। पर ये जो देश देख रहे हैं ना, मोरक्को, ये आगे आ गया। ये फॉस्फेट का जाइंट है और इसकी जो सबसे बड़ी कंपनी है ना ओसीपी ग्रुप, उसने कहा ठीक है हम एक दशमलव सात मिलियन मीट्रिक टन फॉस्फेट और फर्टिलाइजर आपको अगले बारह महीने के बीच में देंगे, आपकी फसल बर्बाद नहीं होगी। चीन यहाँ भी बुरी तरीके से फेल रहा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।